तो गुड इवनिंग सभी को, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका SSC Adda247 पर। तो आज हम रेलवे के लिए सिलेक्टेड क्वेश्चंस करेंगे जो आपके आने वाले, जो अब कल से आपका जो एग्जामिनेशन है और जो आपके आने वाले एग्जामिनेशन उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से सभी लोग सेशन के साथ जुड़ जाइएगा, सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। तो सबसे पहले आज के सेशन की हम शुरुआत करते हैं। तो railway special current affairs last six month और मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs है फॉर RRB NTPC exam. इसमें मैं आपको और भी काफ़ी सारा डाटा दूंगा। तो चलिए सेशन को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला आपकी स्क्रीन पे ये रहा भाई, national infrastructure pipeline. National infrastructure pipeline <clears throat> जल्दी से बताइएगा। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन ये दो हज़ार पच्चीस तक, दो हज़ार पच्चीस तक भारत में जो आधारभूत संरचना है, ओके, भारत में जो आधारभूत संरचना है उसके को निर्माण करने के लिए इसके लिए एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाई गई है। ओके, नेशनल टास्क फोर्स बनाई गई है। तो आपको ये बताना है <clears throat> आपको ये बताना है कि भाई इसका हेड कौन करेंगे, अरुण गोयल, राजीव कुमार, अतनु चक्रवर्ती या अजय कुमार। जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। फटाफट जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा कि क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। ओके, तो सभी लोग जो भी सेशन को देख रहे हैं, हेलो सुप्रिया कुमारी, welcome बेटा। और देखो <clears throat> यहाँ पे एक चीज़ आपको मैं और चीज़ बताऊंगा, जरा यहाँ पे ध्यान से सुनेगा। ये तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन आप देख रहे हो, इसका आंसर है श्रीमान अतनु चक्रवर्ती। अब जरा यहाँ पे देखिएगा, ये जो राजीव कुमार है ना, राजीव कुमार, ये एक तो नीति आयोग से भी इनका संबंध है, एक राजीव कुमार नीति आयोग में भी हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, राजीव कुमार को अभी एक और दूसरे राजीव कुमार है, ये हमारे भूतपूर्व यानी फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी थे। ये हमारे भूतपूर्व क्या थे, फाइनेंस सेक्रेटरी थे, ठीक है, यानी वित्त सचिव थे। ओके, भूतपूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी यानी वित्त सचिव थे। और इन्हें क्या बनाया गया है, भारत का इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया। इन्हें क्या बनाया गया, भारत का इलेक्शन कमिश्नर बनाया गया। इलेक्शन कमिश्नर क्यों बनाया गया है, क्योंकि इससे पहले जो इलेक्शन कमिश्नर होते थे, इससे पहले जो इलेक्शन कमिश्नर होते थे उनका नाम है अशोक लवासा, ठीक है, इन उनका नाम क्या है, अशोक लवासा। अशोक लवासा को क्या बना दिया गया भाई, इन्हें एशिया विकास bank, Asian development bank, Asia विकास बैंक का क्या बना दिया गया, वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया। तो इस वजह से राजीव कुमार क्या बने, भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। ए, Asia bank, Asian development bank यानी एशिया विकास बैंक के अध्यक्ष का नाम है जो दो हज़ार बीस में जिन्हें चुना गया उनका नाम है मस मस्ता गुसु आसाकावा, ठीक है, मस्ता गुसु आसाकावा, ये एशिया विकास बैंक के हेड है। जरा आप मेरी बात को ध्यान से सुनते रहिएगा, मैं आपको एक क्वेश्चन में काफ़ी सारा डाटा दूंगा। तो ये तो बात हुई नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन की। अब जरा ध्यान रखिएगा <clears throat> 2020 में एक बहुत चर्चा में रहा विषय, वो क्या था आपका नेशनल <coughs> ओके बिल्कुल हाँ, एसएससी सीएचएसएल के लिए भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपके एसएससी में पिछले एक साल तक का करंट अफेयर आता है, तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो national education, okay, education, national education policy, राष्ट्रीय शिक्षा नीति इसे हम हिंदी में बोलते हैं। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ध्यान रखिएगा, अभी तक भारत में केवल तीन बार आई है, 1967 में, 1986 में और अब 2020 में आई है। तो इस बार जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है इसके हेड कौन थे? इसके हेड थे डॉक्टर के कस्तूरी रंजन, डॉक्टर के कस्तूरी रंजन। जरा इसे भी नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको लिखवा रहा हूँ। मैं आपका लोगों का बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा डाटा बताऊंगा। तो ध्यान रखेगा, के Kasturi Rangan national education policy के हेड हैं। यहाँ पे अतनु चक्रवर्ती पे तो बात खत्म हो गई। अतनु चक्रवर्ती पे मैंने देखो आपको कितनी सारी चीज़ें बताई। आगे और चीज़ ध्यान रखेगा, वो क्या है कि एक इसी तरीके से नेशनल, ये आप लोगों ने शायद सुना हो, नेशनल वाटर पॉलिसी। मैं आप लोगों के ज्ञान पे कभी भी क्वेश्चन मार्क नहीं लगाता हूं, क्योंकि मेरे को पता है जो हमारे स्टूडेंट है वो काफ़ी मेहनत से पढ़ते हैं। तो नेशनल वाटर पॉलिसी हमने सबसे पहले 1987 में अपनाई थी, फिर 2012 में, और अब 2020 में हमने नेशनल वाटर पॉलिसी दोबारा से अपनाई है। और इसके जो हेड है ना नेशनल वाटर पॉलिसी के, वो डॉक्टर मिहिर शाह हैं। कौन बने हैं? Doctor Mihir Shah national water policy के अध्यक्ष बने हैं। जरा भाई इसको बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी सेशन के बाद, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगी सेशन के बाद, अपलोड हो जाएगी सेशन खत्म होते ही। आप लोग बस इसको, जो मैं चीज़ ले रहा हूँ ना, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। जो मैंने चीज़ लिखी मेरे दोस्तों, उसे तुम इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। देखो दोबारा से मैं बताता हूँ, अतनु चक्रवर्ती इसका आंसर है। यहाँ पे ऑप्शन में राजीव कुमार भी दे रखा है। तो राजीव कुमार जो है ना, नीति, एक राजीव कुमार आपके नीति आयोग में भी है। अब राजीव कुमार जो नीति आयोग में है, ठीक है, ये क्या है? राजीव कुमार जो नीति आयोग में है, ओके, ये क्या है? राजीव कुमार नीति आयोग में <clears throat> रैंक पे है, ये क्या है? हमारे नीति आयोग के इकोनॉमिक्स हैं, ठीक है, और वाइस चेयरमैन है। राजीव कुमार जो है नीति आयोग के वाइस चेयरमैन है, ध्यान रखिएगा वाइस चेयरमैन। कभी पूछ लिया जाए कि वाइस चेयरमैन कौन है नीति आयोग के, तो राजीव कुमार वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के। यहाँ पे कुमार लिख दिया मैंने, नीति आयोग लिखना चाहिए था मेरे को, ठीक है। दूसरी चीज आपको ध्यान क्या करनी है मेरे दोस्तों, वो ये ध्यान करनी है कि अभी हाल ही में ना इलेक्शन कमीशन में तीन होते हैं। एक इलेक्शन कमिश्नर होते थे हमारे अशोक लवासा, वो एशिया विकास बैंक में चले गए क्योंकि उन्हें वहाँ का वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया। तो एशिया विकास बैंक के जो प्रेसिडेंट है उसका नाम भी मैंने यहाँ बता दिया, मस्तागुसु आसाकावा। फिर ध्यान रखेगा अशोक लवासा जब चले गए तो इलेक्शन कमिश्नर का पद खाली हो गया, तो जो हमारे फॉर्मर वित्त सचिव थे यानी भूतपूर्व वित्त सचिव थे उन्हें भारत का नया इलेक्शन कमिश्नर बताया। तो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई, ये बात आप लोगों को समझ में आ गई। एक बार कमेंट करके मेरे दोस्तों जरा बता दो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई है। तो बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। ओके, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, <clears throat> order of rising sun gold and silver rays. <clears throat> ये अवार्ड एक मणिपुरी डॉक्टर को दिया गया है जिनका नाम है थंजगम थबली सिंह, जिनका नाम क्या है, थंगजाम थबली सिंह जिनका नाम है। इन्हें order of rising sun gold and silver award दिया गया। अब आपको पता है भाई उगते सूरज का देश किसे कहा जाता है, लैंड ऑफ राइजिंग सन किसे जाता है, लैंड ऑफ राइजिंग सन किसे कहा जाता है? तो लैंड ऑफ राइजिंग सन किसे कहा जाता है, जापान को। किसे कहा जाता है, जापान को कहा जाता है लैंड ऑफ राइजिंग सन। अच्छा, जापान में ध्यान रखेगा अगस्त अगस्त 2021 में आपका ओलंपिक होंगे, ठीक है। वैसे तो 2020 में होने थे, वैसे तो 2020 में होने थे, लेकिन ये कोविड महामारी के कारण इसे शिफ्ट कर दिया गया अगस्त 2020। दूसरी चीज ध्यान रखिएगा, जापान में 2026 में, जापान में 2026 में क्या होगा, एशियन गेम्स होंगे। जापान में 2026 में क्या होंगे आपके, एशियाड गेम्स होंगे, एशियन गेम्स होंगे। बिल्कुल सही बात, जापान में 2026 में कौन से गेम्स होंगे, एशियाड गेम्स होंगे। दूसरी चीज एक आपको ध्यान रखनी है, जापान के अभी हाल ही में नए प्रधानमंत्री बने हैं। ओके, जापान के हाल ही में नए प्रधानमंत्री बने, जापान के में जो प्रधानमंत्री बने उनका नाम है योशी हाइड सुगा। ओके, जापान के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है, योशी हाइड सुगा। फिर आपने एक क्वाड देशों का नाम सुना होगा, क्वाड देश, यानी इसमें आपका आता है भारत, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, जापान एंड ऑस्ट्रेलिया। अब भारत और यूएसए और जापान के बीच एक मिलिट्री एक्सरसाइज होती है मालाबार, ये नेवी की एक्सरसाइज होती है मालाबार एक्सरसाइज, ठीक है, एक्सरसाइज। तो इस बार पहली बार क्वाड देशों ने, क्योंकि इसमें इस बार ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हुआ था, तो क्वाड देशों ने मिलकर क्या करी है, मालाबार एक्सरसाइज करी है इंडियन ओशियन में। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, महात्मा गांधी मनरेगा। देखो जो मनरेगा है ना, ये दो फरवरी 2005 में, 2 फरवरी 2005 में ये शुरू हुई थी। तब इसका नाम था नरेगा। तब इसका नाम क्या था? नरेगा इसका नाम था। 2009 में इसका नाम बदलकर मनरेगा करा गया, ठीक है, Mahatma Gandhi national employment guarantee act, ठीक है। तो इस बार छत्तीसगढ़ ने, इस बार छत्तीसगढ़ ने सबसे अधिक क्या दिया है? रोजगार दिया मनरेगा के तहत। छत्तीसगढ़ ने सबसे अधिक रोजगार दिया है मनरेगा के तहत। दूसरी चीज ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि एक नीति आयोग रैंकिंग निकालता है, एक नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग क्या निकालता है? डेल्टा रैंकिंग निकालता है। क्या निकालता है? Delta ranking. तो डेल्टा रैंकिंग में एक चीज ध्यान रखिएगा, पहला स्थान छत्तीसगढ़ के शहर बीजापुर को मिला है, ठीक है, बीजापुर डिस्ट्रिक्ट को एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं। नीति आयोग की डेल्टा रैंकिंग में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, आकांक्षी जिलाओं में बीजापुर को प्रथम स्थान मिला। बीजापुर आपका किस में पड़ता है? छत्तीसगढ़ में ही पड़ता है। दूसरा स्थान मिला है री भोई, ठीक है, री भोई, री भोई आपका किस में पड़ता है? मेघालय की एक डिस्ट्रिक्ट है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? मेघालय की एक डिस्ट्रिक्ट है। और ध्यान रखिएगा तीसरा जो आपका है वो आपका बहराइच जिला, बहराइच जिला उत्तर प्रदेश का, इनको डेल्टा रैंकिंग की आकांक्षी जिलाओं में ये स्थान मिला है। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। और my dear दोस्तों, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। मितेश बिल्कुल भाई गुड इवनिंग। तो इंडिया की जो तिरपनवीं रैंक है, ठीक है, आपको कुछ मैं बता दूं कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की 131वीं रैंक है, ध्यान रखिएगा। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की कितनी रैंक है? 131वीं रैंक है। और यहाँ पे क्या पूछा है? Budget transparency accountability seventh open budget survey, इसमें नंबर वन कंट्री कौन सी रही है? तो नंबर वन कंट्री इसमें रही है न्यूजीलैंड, ठीक है, नंबर वन कंट्री कौन सी रही है? न्यूजीलैंड। अच्छा, न्यूजीलैंड के बारे में मैं बता दूं, न्यूजीलैंड की जो अभी प्राइम मिनिस्टर बनी है, दोबारा चुनी गई है प्राइम मिनिस्टर न्यूजीलैंड की, उनका नाम है जैकिंडा, जैकिंडा एड्रन नाम है उनका, उनका उनका नाम क्या है? जैकिंडा एड्रन उनका नाम है। दूसरी चीज ध्यान रखिएगा, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, ठीक है, बोरिस जॉनसन। और ये अभी हमारे रिपब्लिक डे परेड में आएंगे। और वैसे भी इंग्लैंड में इस वक्त कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन पता है। फिनलैंड, फिनलैंड को बेटा क्या कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, फिनलैंड को ना बोला जाता है हजार झीलों का देश, land of thousand lakes. Finland को क्या बोला जाता है? लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स बुलाया जाता है। क्या बुलाया जाता है? Land of thousand lakes Finland को बुलाया जाता है। और फिनलैंड की पता प्रधानमंत्री का नाम क्या है? सना मरीन। पर फिनलैंड की प्रधानमंत्री का नाम है सना मरीन। और ये जो सना मरीन है ना, ये भाई विश्व में सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री है, यानी ये क्या है? यंगेस्ट, यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर है वर्ल्ड में। ये क्या है? विश्व की सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री है। एक और चीज ध्यान रखिएगा, इस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की रैंक 131 रही है, वो तो बात सही है। आप इसमें एक और चीज़ देखिएगा, देखो ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अलावा एक और होता है ease of doing business, ease of doing business, ठीक है। तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में इंडिया की रैंक जो है वो कितनी रही है आपकी, 63 रैंक रही है इंडिया की, भारत का तिरसठवां स्थान रहा है। और इसमें भी नंबर वन पता कौन रहा है, इसमें भी नंबर वन जो रहा है टॉप किसने करा है, न्यूजीलैंड ने करा है। इसमें भी टॉप किसने करा है, न्यूजीलैंड ने करा है। Good evening Tanu Mishra. Okay, तो फिर ये देखो, ये क्वेश्चन क्या है कि सेफरन जीआई, जीआई का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, यानी उस पर्टिकुलर क्षेत्र में होने वाली कोई भी प्राकृतिक चीज या कोई भी मैनमेड चीज। तो करेवा क्या होता है ना, करेवा एक मिट्टी होती है जो झील झील से जो बनती है, और उसमें फिर किसकी खेती होती है, केसर की खेती होती है, करेवा। इसलिए कई बार केसर को करेवा भी बोला जाता है। और केसर भारत के एक ही राज्य में होता है, that is Jammu and Kashmir में होता है। ओके, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। Name the person who has recently मई, देखो ये जो प्रधानमंत्री है ना मोहम्मद अलावी, ये फरवरी 2020 में इराक के प्रधानमंत्री बने थे। फिर उसके बाद इनको हटा दिया गया और इनकी जगह मुस्तफ़ा अल कदमी, मुस्तफ़ा अल कदमी क्या बने, मुस्तफ़ा अल कदमी आपके ईरान के प्रधानमंत्री बने, इराक के प्रधानमंत्री बने। मुस्तफ़ा अल कदमी इराक के प्रधानमंत्री बने। वैसे एक चीज़ मैं बताऊं, आप ओमान के भी ध्यान, बहरीन, अभी इनके ना नाम बहुत बड़े बड़े, बहरीन हो गया, जॉर्डन हो गया, ठीक है, बहरीन जॉर्डन, इन दो को भी अभी प्रधानमंत्री, इनके भी हेड ऑफ स्टेट बने। बहरीन के प्रधानमंत्री तो विश्व के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले प्रधानमंत्री थे। ओके ओके, अगला question, name the first tennis player जिसने, देखो ये फेड कप अवार्ड है ना, ठीक है, ये केवल महिलाओं के लिए होता है, ओनली फॉर वुमेन होता है, ठीक है, ओनली फॉर वुमेन होता है, ठीक है। वुमेन क्या होता है, फेड कप ये टेनिस से रिलेटेड होता है। किससे रिलेटेड होता है, टेनिस से। अब पीवी सिंधु तो आंसर नहीं होगा क्योंकि पीवी सिंधु तो किससे संबंधित है, बैडमिंटन से संबंधित है, ठीक है, बैडमिंटन से संबंधित है। महेश भूपति, रोहन बोपन्ना बैडमिंटन से हैं, लेकिन दोनों मेल है। इस क्वेश्चन का आंसर आपका सानिया मिर्जा है, ध्यान रखिएगा। और ये पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है जिन्होंने अवार्ड जीता। यहाँ पे एक और चीज़ आप ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मैं बताऊं, एक इंडियन हॉकी प्लेयर है रानी रामपाल, ठीक है, रानी रामपाल, ठीक है। रानी रामपाल के बारे में एक चीज़ आप जरा ध्यान से सुन लो, ये पहली भारतीय खिलाड़ी बनी है, पहली फर्स्ट हॉकी प्लेयर बनी है, ये तो फर्स्ट हॉकी प्लेयर है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, जिन्हें कौन सा अवार्ड मिला है, वर्ल्ड एथलीट अवार्ड मिला है। इन्हें क्या मिला है, वर्ल्ड एथलीट अवार्ड मिला है। क्या मिला है? वर्ल्ड एथलीट अवार्ड मिला है। साथ ही साथ रानी रामपाल के लिए ये 2020 बहुत अच्छा कहा जा सकता है, क्योंकि इस साल इन्हें पद्म श्री भी मिला था, क्योंकि इस साल इन्हें क्या मिला था? पद्म श्री भी मिला था। और इन्हें फिर खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया, और इन्हें क्या दिया गया? खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया, खेल रत्न अवार्ड। रानी रामपाल जो है हरियाणा के कुरुक्षेत्र से हैं। कहाँ से हैं? हरियाणा के कुरुक्षेत्र से हैं। और भारतीय महिला क्रिकेट, भारतीय महिला हॉकी टीम की क्या है? कप्तान है। इसी तरह भारतीय पुरुष हॉकी टीम के जो कप्तान है उन्हें FIH player of the year का अवार्ड मिला। उन्हें क्या मिला है? FIH player of the year का अवार्ड मिला है, ठीक है, 2019 के लिए, ठीक है, 2019 के लिए FIH player of the year का अवार्ड मेन में, मेन कैटेगरी में वो में मिला है भारतीय हॉकी टीम के जो कप्तान है मनप्रीत सिंह। भारतीय हॉकी टीम के जो कप्तान है मनप्रीत सिंह। और मनप्रीत सिंह साहब जो हैं ये प्रथम भारतीय हैं। ये जो मनप्रीत सिंह साहब हैं ये फर्स्ट इंडियन हैं, ठीक है, फर्स्ट इंडियन है जिन्हें ये पुरस्कार मिला है। और भाई हॉकी से रिलेटेड current affairs हमेशा रेलवे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जो फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी है इसका जो हेडक्वार्टर पड़ता है वो पड़ता है लोसाने, लोसाने स्विट्जरलैंड में पड़ता है। किसमें पड़ता है? लोसाने स्विट्जरलैंड। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पड़ता है? लोसाने स्विट्जरलैंड। तो भाई इसे बिल्कुल, हाँ, इन जो जो चीज़ मैंने लिखी है ना इन्हें ज़रा नोट कर लो। देखो साफ साफ हैंड राइटिंग में लिखी है, अगर चाहते हो तो स्क्रीनशॉट भी खींच लो क्योंकि पीडीएफ में इस चीज़ अवेलेबल नहीं हो पाएगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा कि जो पैरा एथलीट हैं दीपा मलिक, जिन्होंने पहली बार, पहली महिला खिलाड़ी हैं जिन्होंने पैरा ओलंपिक गेम्स में क्या जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। तो ये कौन से खेल से संबंधित है? तो जल्दी से बताइएगा कि दीपा मलिक ओके कौन से खेल से संबंधित है, जल्दी से बताइएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा जल्दी से बताइएगा। ओके हाँ हम्म ओके जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Yes Tanvi Tiwari, what are what is your question बेटा, आप पूछ सकते हो। ओके हम्म जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो दीपा मलिक आपका शॉर्ट पुट से संबंधित है। किससे रिलेटेड है? शॉर्ट पुट से रिलेटेड है। ध्यान रखिएगा दीपा मलिक जो थी इन्हें 2019 में, ठीक है, इन्हें 2019 में, ओके, इन्हें 2019 में क्या हुआ, खेल रत्न अवार्ड दिया गया था इन्हें 2019 में खेल रत्न अवार्ड भी इन्हें दिया गया था, ठीक है। बजरंग पूनिया के साथ इन्हें खेल रत्न अवार्ड भी मिला था 2019 में। तो ये शॉर्ट पुटर पैरा एथलीट है। तो इन्होंने अपनी रिटायरमेंट क्यों की है? क्योंकि ये भारत की जो पैरा ओलंपिक कमेटी है ना, पीसीआई, उसकी हेड बनी है और उसके लिए इन्होंने अपने करियर से क्या ले लिया, रिटायरमेंट ले लिया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, name the country which has name is street on the poet of Rabindranath Tagore. तो रविंद्रनाथ टैगोर के ऊपर जो स्ट्रीट का नाम लिखा है वो आपका कौन सा है? इजराइल, ठीक है। ध्यान रखिएगा सेवन्थ ऑफ मे आपका जो होता है, सेवन्थ ऑफ मे ये आपका रविंद्रनाथ टैगोर का बर्थडे होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे यूएई दिख रहा है, यूएई के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, तो देखो यूएई ना एक फर्स्ट अरब कंट्री बनी है, ठीक है, फर्स्ट अरब कंट्री बनी है, ठीक है। फर्स्ट अरब कंट्री दो मामलों में बनी है, ठीक है। फर्स्ट अरब कंट्री दो मामलों में बनी है कि पहला तो एक तो उसका न्यूक्लियर रिएक्टर है, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर। इसके न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम क्या है? इसके न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम है बाराखा, ठीक है, बाराखा इसके न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम है। और पहली अरब कंट्री है जिसने क्या है अपना मार्स मिशन या स्पेस मिशन को लॉन्च करा है, ठीक है। इसके मार्स मिशन का नाम है होप और अरेबिक लैंग्वेज में इसे बुलाते हैं अल अमल, ओके, अल अमल इसका मार्स मिशन है, क्योंकि 2021 में इसके यूनाइटेड अरब अमीरात को बने में पूरे 50 साल हो जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल, ओके <clears throat> ओके यस, हाँ, तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। यस, इजराइल इसका आंसर है, आपने सही बताया अजय कुमार एंड अभिषेक तिवारी। क्या क्वेश्चन है आपका? रॉबर्ट एवेजिदो, रॉबर्ट एवेजिदो ने रिजाइन करा, ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन से? तो देखो यहाँ पे आप यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम देख रहे होंगे, ये 1972 में बना था। इसका हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे पड़ता है? नैरोबी में पड़ता है। किसमें पड़ता है? नैरोबी। और नैरोबी किसकी कैपिटल है? नैरोबी आपकी कीनिया की कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? कीनिया की। दिया मिर्जा जो है, दिया मिर्जा, ठीक है, दिया मिर्जा को यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का सद्भावना दूत यानी गुडविल एम्बेसडर बनाया गया। क्या बनाया गया है? गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है। हम्म, फिर ध्यान रखिएगा, हाँ, यूएनओ का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पड़ता है? यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर आपका न्यूयॉर्क में पड़ता है, ठीक है। यूएनओ का हेडक्वार्टर आपका कहाँ पड़ता है? न्यूयॉर्क में। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ये भी आपका न्यूयॉर्क में पड़ती है। इसके हेड इस बार जो है, इस बार सेवेंटी फिफ्थ जो इसके प्रेसिडेंट बने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के, ठीक है, वो कौन बने हैं? सेवेंटी फिफ्थ प्रेसिडेंट जो बने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के, वो कौन बने हैं आपका? आ, इनका नाम है वोल्कन बोजगिर, वोल्कन बोजगिर नाम है इनका, ठीक है, वोल्कन गिर नाम है उनका। अच्छा ध्यान रखिएगा यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ है, दरअसल ये डब्ल्यू टी ओ होना चाहिए था, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के ये हेड हैं। किसके थे ये head? World trade organisation W T O. W T O का जो हेडक्वार्टर है आपका जिनीवा में पड़ता था। किसमें पड़ता था? जिनीवा में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का आपका हेडक्वार्टर पड़ता था। अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, name the person who heads the ICC cricket committee which recommended use of saliva to shine the ball. तो ध्यान रखिएगा सलाइवा, क्योंकि थूक लगा के जो बॉल को चमकाया जाता था, थूक लगा के जो बॉल को चमकाया जाता था, थूक थूक लगा के जो बॉल को चमकाया जाता था उसके बारे में है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। तो जो क्या कहते हैं सलाइवा को लगाया जाता था, <clears throat> ठीक है, तो उसके लिए आपका कौन बने हैं? अनिल कुंबले ने वो हेड करी। किसने हेड करी है? अनिल कुंबले ने। बिल्कुल बिल्कुल, ओ डब्ल्यू एच ओ का भी जिनीवा है, बिल्कुल विकास भट्टाचार्य आप सही बता रहे हो। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये नितिन मेनन आप देख रहे हो ना, नितिन मेनन, ये नितिन मेनन क्या है? यंगेस्ट, ओके, सबसे कम उम्र के, यंगेस्ट का मतलब होता है सबसे कम उम्र के, यंगेस्ट एम्पायर हैं, ठीक है, यंगेस्ट एम्पायर है जो आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ध्यान रखना अभी आरआरबी आइसोलेटेड में पूछा गया कि आईसीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो आईसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं ग्रेग बार्कले, ठीक है, ग्रेग बार्कले आईसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं, ग्रेग बार्कले। और ये कहाँ से हैं बेटा? ये आपका न्यूजीलैंड से हैं। ग्रेग बार्कले आपके कहाँ से हैं? न्यूजीलैंड से हैं और आईसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं, ओके। और ध्यान रखेगा तो आईसीसी के इलीट पैनल में, इलीट पैनल में जो एम्पायर का होता है उसमें शामिल होने वाले सबसे कम उम्र के कौन बने हैं? नितिन मेनन। सुनील जोशी जो होते थे, अभी क्या होते थे, ये चीफ सिलेक्टर थे, ठीक है, चीफ सिलेक्टर। लेकिन अभी क्या हुआ, जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया में इतनी बुरी तरह हारी है तो इन्हें इनके पद से हटा दिया गया है सुनील जोशी को, और इनकी जगह अब चेतन शर्मा, ठीक है, इनकी जगह अब चेतन शर्मा। इस तरीके से आपको ना करंट अफेयर ना अपने टिप्स पे याद होना चाहिए, ठीक है। चेतन शर्मा को क्या बनाया गया है? भारत का नया चीफ सिलेक्टर बनाया गया। राहुल द्रविड़ के बारे में मैं बात करूं तो राहुल द्रविड़ पांचवें ऐसे खिलाड़ी हैं, फिफ्थ प्लेयर हैं, ठीक है, राहुल द्रविड़ पांचवें ऐसे खिलाड़ी यानी फिफ्थ प्लेयर हैं जिन्हें विजडन, इसे क्रिकेट की बाइबल कहा जाता है, विजडन के विजडन के हॉल ऑफ द फेम में शामिल किया गया। ये पांचवें प्लेयर हैं, इंडियन प्लेयर हैं, ठीक है, पांचवें इंडियन प्लेयर हैं जिन्हें आईसीसी के सॉरी विजडन के हॉल ऑफ द फेम, इसे विजडन जो मैगजीन है इसे बाइबल ऑफ क्रिकेट कहा जाता है, हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो भाई अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगता है ना तो सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सर की ओर। तो अगला नाबार्ड, नाबार्ड के जो है ना 1982, कई बार एग्जाम में पूछा है नाबार्ड कब बना, तो 12 जुलाई 1982 में बना था नाबार्ड। और 12 के आधे कितने होते हैं, सिक्स्थ, तो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान के अंडर बना था। कब बना था? सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान के अंडर बना था, ठीक है। तो ध्यान रखना नाबार्ड के पहले जो फॉर्मर थे यानी भूतपूर्व जिन्हें हम बोलेंगे, ठीक है, भूतपूर्व जो थे वो अध्यक्ष कौन थे? हर्ष कुमार भानवाल। अब कौन बने? गोविंदा राजू चिंताला, गोविंदा राजू चिंताला अब बने। ध्यान रखिएगा 1982 में नाबार्ड भी बना था, ठीक है, NABARD national agriculture bank for rural development, NABARD भी बना था। और एक और बैंक बना था जिसे हम बुलाते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक यानी EXIM bank, export import bank यानी एग्जिम बैंक, ये भी 1982 में बना था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के। Who is appointed chief economist and vice president of World Bank. देखो अब मेरी बात ध्यान से सुनना, बहुत ही मजेदार चीज आपको मैं बताऊंगा। <clears throat> यहाँ पे एक ना 1945 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, ब्रेटन, मैं अपने आप को हटा लेता हूं क्योंकि लिखने के लिए चाहिए जगह, तो यहाँ पे जरा एक चीज नोट कर लेना। 1945 में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसका नाम था ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस हुई थी। इस ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के दो बच्चे हुए, इस ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के दो बच्चे हुए। एक बच्चे का नाम था <clears throat> वर्ल्ड बैंक, ठीक है, एक बच्चे का नाम क्या था? वर्ल्ड बैंक, और दूसरे बच्चे का नाम क्या था? दूसरे बच्चे का नाम क्या था भाई? दूसरे बच्चे का नाम था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो वर्ल्ड बैंक के जो हेड हैं, वर्ल्ड बैंक के हेड कौन है? डेविड मालपास हैं, ठीक है। वर्ल्ड बैंक के हेड कौन है? डेविड मालपास हैं। जरा लिखते चलो, ये यूएसए से ही हैं, ठीक है। और आईएमएफ के हेड कौन है? क्रिस्टीलिना, क्रिस्टीलिना जॉर्जीवा है, ठीक है, जॉर्जीवा, क्रिस्टीलिना जॉर्जीवा, ये आईएमएफ की हेड है, ठीक है। और ये कहाँ की है? बल्गेरिया की है। ये कहाँ की है? बल्गेरिया की है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है केमन रेनहार्ट। अनुशुला कांत जो है, अनुशुला कांत के बारे में ध्यान रखेगा, ये चीफ, ये चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर है, ओके, फाइनेंशियल ऑफिसर है किसकी? चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसकी है? वर्ल्ड बैंक की मुख्य वित्तीय अधिकारी है। वर्ल्ड बैंक की क्या है? मुख्य वित्तीय अधिकारी है। गीता गोपीनाथ, गीता गोपीनाथ चीफ यानी मुख्य इकोनॉमिस्ट हैं, चीफ इकोनॉमिस्ट हैं। <clears throat> कि चीफ इकोनॉमिस्ट किसकी है? आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट है। सौम्या स्वामीनाथन ये डब्ल्यू एच ओ की, ये डब्ल्यू एच ओ की क्या है? चीफ साइंटिस्ट है। डब्ल्यू एच ओ की ये क्या है? चीफ साइंटिस्ट हैं, ओके। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको बेटा टिप्स पे चीज़ें याद होनी चाहिए। और सेशन को भाई शेयर और लाइक आपको ज़रूर करना है, सेशन को शेयर और लाइक आपको ज़रूर करना है। आशा करता हूँ, I hope you have all understand it. Now move to the next question. उस फर्स्ट स्टेट का नाम बताओ जिसने स्पोर्ट्स को एक इंडस्ट्री का स्टेटस दिया है। जल्दी से उस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। Tanu Mishra, study study, okay. हम्म, अभी तो पहले पेपर हो जाए सर तब इससे स्कोर के बारे में बताएंगे, अभी कैसे बताएं हम, ज्योतिषी थोड़ी है सर। ओके, शुभा शुभांगी, ओके, मितेश, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। वो पहला राज्य जिसने स्टेट स्पोर्ट्स को इंडस्ट्री का स्टेटस दिया, तो उसका क्वेश्चन का आंसर है आपका Mizoram. Mizoram is the first state, okay okay, Mizoram was the is the first state जिसने स्पोर्ट्स को एक इंडस्ट्री का स्टेटस दिया है। स्पोर्ट्स को क्या दिया है, एक इंडस्ट्री का स्टेटस दिया। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, मिजोरम। ओके, पहले मेरे को भी कंफ्यूजन था कि मणिपुर होगा, लेकिन इसका आंसर क्या है, मिजोरम है। ओके, मिजोरम इसका राइट आंसर है। Okay, you United Nation military gender award 2019, okay, के प्रथम भारतीय रक्षक है। तो ये यूएन पीस कीपिंग को फोर्स यानी संयुक्त राष्ट्र शांति सेना में है सुमन गवनी, ठीक है, सुमन गवनी ये क्या है, संयुक्त राष्ट्र शांति सेना में। इन्हें क्या दिया गया है, United Nation gender advocate award. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मेजर अनूप मिश्रा के बारे में मैं बताऊं, इन्होंने क्या बनाया है, वर्ल्ड का, यानी world first, world first bullet proof helmet, okay, world first bullet proof helmet for A K forty seven. A K forty seven को की गोली को रोकने के लिए अनूप मिश्रा ने क्या बनाया, वर्ल्ड का फर्स्ट बुलेट प्रूफ हेलमेट बनाया। ये जो है flying officer, okay, flying officer Shivangi Singh, ये किसे ज्वाइन करा है इन्होंने, गोल्डन एरोज को ज्वाइन करा है। Golden arrows, golden arrows Indian air force की जो स्क्वाड्रन है, स्क्वाड्रन नंबर 17 है, स्क्वाड्रन नंबर 17, यानी ये आपके राफेल विमान से संबंधित है। किससे, रफाल विमान उड़ाने वाली पहली महिला। भावना कांत जो थी ये फर्स्ट, फर्स्ट वुमेन थी, ठीक है, फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने मिग 21 उड़ाया था। ओके, या ये कहें कि इंडिया की फर्स्ट फाइटर पायलट थी। यहाँ पे मेजर अनूप मिश्रा पे एक आपको बताऊं, उत्तर प्रदेश में एक जगह है अमेठी, उत्तर प्रदेश में एक जगह है अमेठी, अमेठी में A K forty seven two zero three का फैक्ट्री डाला जाएगा। क्या डाला जाएगा? फैक्ट्री, और वो हम यहीं पे ही राइफल बनाए जाएंगे। किसके सहयोग से? रशिया के सहयोग से। किसके सहयोग से? रशिया के सहयोग से करेंगे। और भाई मेरे दोस्तों जरा सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करें ताकि और भी स्टूडेंट हमसे जुड़ सकें। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब जो मेरे से बच्चा पूछ रहा था कि सर सेफ स्कोर क्या रहेगा, तो देखो मैं सेफ स्कोर के बारे में तो मैं बता नहीं सकता। हाँ, जल्दबाजी में मेरे से स्पेलिंग गलत हो गई। एक चीज़ है, अभ्यास आदमी को बहुत क्या करता है, आगे ले जाता है। रेलवे के एग्जाम में आपके 40 क्वेश्चन gk के आएंगे, 40 क्वेश्चन आपके मैथ के आएंगे, 40 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के आएंगे। पढ़ाई तो आप काफ़ी दिनों से कर रहे हो, ठीक है, पढ़ाई तो आप काफ़ी दिनों से कर रहे हो, लेकिन प्रैक्टिस भी तो मैटर रखती है। अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो वो पढ़ाई कैसे याद रहेगी, रिवीजन कैसे याद रहेगा। तो RRB NTPC CBT 1 के लिए Adda247 एक स्पेशल टेस्ट सीरीज बना के लाया। ये कोई ज़्यादा महंगी नहीं है और हर चीज़ देखो फ्री की चीज़ की कोई वैल्यू भी नहीं होती है। सिंपल सी मैं बात बताऊं, ये इतनी भी महंगी नहीं है, अराउंड आपको ये 100 या 130 रुपये में ही आपको मिलेगी। और इसमें अब आपको 65 नहीं, अब पहले तो 65 थे इसमें, अब आपको इसमें 130 पेपर मिलेंगे। कितने मिलेंगे? 130 पेपर मिलेंगे। सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट बात है ना, आपकी जो रैंक आएगी वो ऑल इंडिया लेवल पर आएगी, ठीक है, कि पूरे भारत में आपकी कितनी औकात है, ठीक है, क्योंकि आपको कंपटीशन करना है। क्योंकि RRB NTPC का मैं बताऊं 35,208 पोस्ट हैं, ठीक है, टोटल 35,208 पोस्ट पूरे भारत में। और एक बार बताऊं टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, 1.26 करोड़ फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है, 1.26 करोड़ फॉर्म भरे हुए हैं, ठीक है। तो इसको हिसाब से अगर देख, हाँ बिल्कुल सॉरी, 30 मैथ में, 30 आपका रीजनिंग में और 40 आपका उसमें। तो इन सबको प्रैक्टिस करने के लिए, तो 40-40 में दूसरे एग्जाम का ध्यान आ गया, तो इन सबको प्रैक्टिस करने के लिए आपको एक प्रॉपर टेस्ट सीरीज़ की ज़रूरत है। तो ssc adda या Adda247 की आप इन टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करो। इसमें जो आपकी ना आपको सोल्यूशन भी बताया जाएगा। इसमें आपको 20 तो प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, अगर मैं 65 की बात करूं, वैसे तो आप 130 मिलेंगे। और साथ ही साथ इसमें आपको ना बेटा वीकली करंट अफेयर भी मिलेगा। क्या मिलेगा? वीकली current affairs, ठीक है। तो इसके बारे में मैं अभी लेक्चर के लास्ट में आपको एक डिटेल वाइज आपको बताऊंगा, लेकिन इसे ध्यान में रखिएगा। और प्राइस भी इसका बहुत ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है, प्राइस भी इसका बहुत ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन इसे दिमाग में ध्यान रखो, अगर रेलवे का एग्ज़ाम निकालना है तो आपको भाई प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ही, ठीक है। बाकी जिसने डिसलाइक करा उसे मेरा ढेर सारा प्यार, क्योंकि मैं आपके काम की बात बता रहा था। Tsai Ing Wen, Tsai Ing Wen re-elected the president of which country? अब बहुत ही <clears throat> सिंपल है। ओके, हम्म, पचास हो रहा है, सिलेक्शन होगा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा इस तरीके से, क्योंकि मैंने 2016 का दिया था, उस समय जो आपकी जो जर्नल की कैटेगरी गई, जर्नल की गई थी सौ में से इक्यावन गई थी सर, ठीक है, सौ में से इक्यावन गई थी मेरिट प्री की, मतलब सी बी टी वन की। तो पचास जिनका स्कोर हो रहा है उन्हें मैं कहूँगा मेरे भाई दम लगाओ, ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं आती है, खूब मेहनत करो। मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता, ना ही उसका कोई सब्स्टिट्यूट होता है। तो बिल्कुल मेहनत करो, अपने में विश्वास रखो और उसमें आप कोशिश करो कि नब्बे आए आपके, ठीक है। बिल्कुल ताइवान, अच्छा ताइवान इसका आंसर, क्योंकि हांगकांग में तो डेमोक्रेसी है ही नहीं, थाईलैंड में राजशाही है और तिब्बत कोई देश नहीं है। हांगकांग, ताइवान का पुराना नाम क्या है? फॉर्मोसा, ठीक है, ताइवान का पुराना नाम क्या है? फॉर्मोसा। और इसकी राजधानी है ताइपाई, ठीक है, ताइपे। इसकी राजधानी क्या है? ताइपे इसकी राजधानी। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। अनिल किशोर, ओके, अभी न्यू डेवलपमेंट बैंक, ये न्यू डेवलपमेंट आपका क्या है बेटा? ब्रिक्स बैंक है। ये क्या आपका BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa का ब्रिक्स बैंक है। तो अनिल किशोर को, अनिल किशोरा को अभी वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है न्यू डेवलपमेंट बैंक का, ठीक है। आपको बताना है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेड कौन है, तो ये कौन बने हैं? प्राडो तोर्जियो। कौन बने हैं? प्राडो तोर्जियो। ये न्यू डेवलपमेंट बैंक के क्या बने हैं? अध्यक्ष बने हैं। और ये कहाँ से हैं? ये बेटा आपके कहाँ से हैं? ब्राजील से हैं। ये कहाँ से हैं आपके बेटा? ब्राजील से हैं। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। आगे बढ़ते हैं अगले question. Name the person appointed as the permanent representative of India in the United Nation. तो इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो यूनाइटेड नेशन में वो कौन बने हैं? ओके, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Name the person who has been appointed as the ambassador or permanent representative of India to the Indian United Nation. तो देखो सैयद अकबरुद्दीन साहब जो थे ये फॉर्मर थे, ये भारतीय विदेश सेवा का अधिकारी थे, रिटायर हो गए। अब इनकी जगह किसे भेजा गया? टी एस मूर्ति साहब को भेजा गया। किसे भेजा गया? टी एस मूर्ति साहब को भेजा गया, ठीक है। कहाँ पे भेजा गया? टी एस मूर्ति। ओके, हाँ, ओके, बिल्कुल बिल्कुल <laughs> ओके, कोई बात नहीं जी, हाँ बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, इंजीन्यूटी, मार नासा ने ना, ठीक है, नासा ने मार्स पर एक, मार्स के लिए एक हेलीकॉप्टर बनाया है, ठीक है। मार्स के लिए क्या बनाया? एक हेलीकॉप्टर बनाया है। और इस हेलीकॉप्टर का नाम एक भारतीय लड़की ने रखा है जिसका नाम है वनीजा रूपाणी, ठीक है। और रूपाणी है तो ध्यान रखिएगा कहाँ से है ये बेटा, ये लड़की गुजरात से है। ये लड़की कहाँ से है? गुजरात से है। और इसका नाम क्या रखा है? इंजेन्यूटी। ओके, इसका नाम क्या रहता है? इंजेन्यूटी। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर रखिएगा। ओके, इंजेन्यूटी बेंगलोर से नहीं है ये, आपका गुजरात से है भाई, चेक कर लीजिएगा इसे, ठीक है। हाँ ओके, अगला क्वेश्चन, अर्किता एम, आर्कटिक क्षेत्र, आर्कटिक क्षेत्र में निगरानी के लिए अर्तिका एम जो है वो किसने पहला उपग्रह लॉन्च करा है? तो नाम से ही आपको उसमें रशियन शिप आ रही होगी अर्तिका, तो रशिया ने बनाया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, रशिया के बारे में एक बताओ, रशिया विश्व का पहला देश है जिसने क्या बनाया है, एवन गार्ड एक मिसाइल बनाई है। क्या बनाई है? एवन गार्ड एक मिसाइल बनाई है। ये आपकी क्या है? हाइपरसोनिक मिसाइल है। ये क्या है आपकी? हाइपरसोनिक मिसाइल है, हाइपरसोनिक यानी आवाज से भी तेज चलता है। और रशिया ने एक और चीज बना रखी है, विश्व का पहला world's first, okay, world's first floating, world first floating nuclear reactor भी बना रखा है, न्यूक्लियर रिएक्टर भी बना रखा। उस न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम क्या है? उस न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम है आपका अकेडमिक, अकेडमिक लोमोनोसोव, अकेडमिक लोमोनोसोव, ओके, ये ऐसे ध्यान रखिएगा और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के ओर। ओके <clears throat> वेरी गुड, हाँ ओके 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 ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ चलो, उस व्यक्ति का नाम बताइए जो विश्व स्वास्थ्य संगठन की तिहत्तरवें सत्र में चुना गया। तो ये भारत के स्वास्थ्य मंत्री यानी भारत के जो हेल्थ मिनिस्टर है डॉक्टर हर्षवर्धन, हेल्थ मिनिस्टर, ठीक है, ये भारत के ये बने। W H O, W H O की जो स्थापना है seventh of April, seventh of April 1948 में हुई थी और सेवन्थ ऑफ अप्रैल हम बनाते हैं वर्ल्ड हेल्थ डे पे। किस तौर पे मनाते हैं? वर्ल्ड हेल्थ डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं किसे? डब्ल्यू एच ओ के इस फाउंडेशन डे को। ओके <clears throat> बिल्कुल, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उस भारतीय अर्थशास्त्री का नाम बताइए जिसने विश्व बैंक, ओके, विश्व बैंक द्वारा दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन के लिए एक महत्वपूर्ण पद दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, इनका नाम है डॉक्टर अब्बास झा, ठीक है, डॉक्टर अब्बास, सॉरी अब्बास बोल रहा हूँ, आभास झा, ये इनका आंसर, इसका आंसर है। ये वो इकोनॉमिस्ट है जिन्हें क्लाइमेट चेंज साउथ एशिया यानी दक्षिण एशिया में वर्ल्ड बैंक ने नियुक्त करा कि वहाँ पे जलवायु परिवर्तन और डिजास्टर मैनेजमेंट <clears throat> आपदा जो होती है उसके प्रबंधन के संबंधित क्या कार्रवाई होती है। बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Name the person who became the highest paid athlete, female paid athlete, यानी विश्व में सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली महिला खिलाड़ी कौन सी है? तो वो कौन सी है? नवामी ओसाका। वो क्या नाम है? Naomi Osaka. Naomi Osaka आपकी कहाँ से है? जापान से है। नवामी ओसाका आपकी कहाँ से है? जापान से है। ठीक है, इसे बिल्कुल इसे नोट डाउन कर लो। <clears throat> और जापान के बारे में मैंने आपको बताया कि ज, और जापान में ओलंपिक होंगे भाई, ओलंपिक होंगे 2021 में, जो 2020 में होने थे, और 2026 में क्या होंगे? एशियन गेम्स होंगे। क्या होंगे? एशियन गेम्स होंगे। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। <clears throat> डेनमार्क ने एक नए प्रकार का पैरासाइट फंगस की खोज करी है और इसका नाम उन्होंने किस पर रखा है? ट्विटर पर रखा है। ओके, उसका नाम इन्होंने किस पर रखा है? ट्विटर पर रखा है। और ट्विटर के उस पर नाम रखा है उन्होंने ट्विटराटी करके नाम है। ध्यान रखिएगा, ट्विटर ने एक नई सर्विस भी शुरू करी है, फ्लीट्स, जिसमें अपने दिए गए ट्वीट्स को आप डिलीट कर सकते हैं। अरविंद राणा, ओके, तो बिल्कुल इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। चलो ध्यान रखिएगा, फ्लीट्स, इसमें आपका क्या होता है? ओके, हम्म, तो जल्दी से बिल्कुल सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। ठीक है, फ्लीट्स इसका आंसर है। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, इंटरनेट को मौलिक अधिकार किस राज्य ने घोषित करा है? तो इंटरनेट को मौलिक अधिकार आपको जो घोषित करा है वो केरल राज्य ने इंटरनेट को मौलिक अधिकार घोषित किया गया है। ठीक है, ओके, वेरी गुड। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, मंत्रिमंडल द्वारा श्यामा मुखर्जी पोर्ट किसका नाम रखा गया? तो इसका ये कोलकाता। कोलकाता को ना पहले हल्दिया पोर्ट बुलाया जाता था। क्या बुलाया जाता था? हल्दिया पोर्ट। <clears throat> हल्दिया पोर्ट जो है ना आपका, ये हुगली नदी पे बना हुआ है और भारत का एकमात्र, भारत का एकमात्र, एकमात्र नदी निर्मित बंदरगाह। क्या है? नदी निर्मित बंदरगाह है। भारत का एकमात्र नदी निर्मित बंदरगाह है। ठीक है, तो इसका नाम अब क्या रख दिया गया है? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। ध्यान रखिएगा, जम्मू कश्मीर में एक टनल का नाम भी क्या रख दिया गया है? श्यामा टनल भी रख दिया गया है। श्यामा टनल, ये भारत की पहले सबसे लंबी सुरंग होती थी, लेकिन अब भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? हिमाचल प्रदेश में भारत की सबसे लंबी सुरंग बनाई गई है अटल टनल। अटल टनल, और ये अटल टनल बनाई गई है रोहतांग पास के पास। किसके? रोहतांग पास के पास। और इस रोहतांग पास का नाम भी अब क्या रख दिया गया है? अटल पास रख दिया गया। इस रोहतांग पास का नाम भी अब क्या रख दिया गया? अटल पास रख दिया गया। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। <clears throat> <clears throat> Gairsain कौन से राज्य की राजधानी बनी है? तो ध्यान रखिएगा गैरसैंण आपका जम्मू कश्मीर, ओ सॉरी जम्मू कश्मीर नहीं, जम्मू कश्मीर नहीं, आपका उत्तराखंड की राजधानी बनी है। किसकी बनी है? उत्तराखंड की। गैरसैंण आपकी उत्तराखंड की क्या बनी है? सॉरी यार ये राजस्थान क्या कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी उत्तराखंड की क्या बनी है? राजधानी बनी है ग्रीष्मकालीन, यानी एक देहरादून होगी, ठीक है, एक देहरादून होगी और दूसरी कौन सी होगी? गैरसैंण होगी। दूसरी कौन सी होगी? गैरसैंण होगी। ओके बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ते हैं। 27 का ए। अगला क्वेश्चन, 233 वर्षों में पहली बार किस, किस Marylebone, okay Marylebone cricket club की जो पहली अध्यक्ष बनी है, ऑस्ट्रेलिया में है मैरी लेबॉन, तो ये कौन बनी है? तो इनका नाम है केट क्रॉस। इनका नाम क्या है? Kate Cross. ये क्या बनी है? मैरी लेबॉन क्रिकेट क्लब की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। तो ये आरआरबी का स्पेशल ऑफर है, इसके बारे में मैं आपको जल्दी बताऊंगा। विश्व खाद्य पुरस्कार किस व्यक्ति को मिला? देखो विश्व खाद्य पुरस्कार दिया जाता है वर्ल्ड, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के द्वारा दिया जाता है, ठीक है, world food programme. World food programme को खैर इस साल पता है आपको क्या मिला है? नोबल, नोबल पीस प्राइज मिला है। क्या मिला है? नोबल पीस प्राइज मिला है इस साल। और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर आपका रोम में पड़ता है। रोम में ही आपका फूड एंड एग्रीकल्चर FAO का भी हेडक्वार्टर पड़ता है। और भारत के एक सॉइल साइंटिस्ट रतन लाल को विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया है। भारत के एक सॉइल साइंटिस्ट रतन लाल को क्या दिया गया है? विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। दुनिया के पहले देश का नाम बताया जिसने टिड्डी को नियंत्रित करने के लिए यूएई का यूज किया, तो वो कौन है? भारत। गर्मियों के दिनों में टिड्डी का अटैक हुआ था काफी, पाकिस्तान में भी ये था, <clears throat> लेकिन ये आपका भारत ने यूएवी स्प्रे करके इन टिड्डियों के आ, उसको रोका। ओके वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, तुषार मेहता को सॉलिसिटर जनरल बनाया गया। तुषार मेहता को सॉलिसिटर जनरल बनाया गया और 3 साल का इन्हें टर्म दिया गया। और के के वेणुगोपाल को क्या बनाया गया है? ये तो पहले भी थे, यानी इन्हें 1 साल का एक्सटेंशन दिया गया। आर्टिकल 76 में, आर्टिकल 76 में अटॉर्नी जनरल दिया जाता है और अटॉर्नी जनरल जो होता है वो भारत का प्रथम विधि अधिकार होता है, यानी फर्स्ट लॉ ऑफिसर होता है, first law officer okay of country, first law officer of country, Bharat का प्रथम विधि अधिकारी होता है, first law officer of country होता है। गुड इवनिंग रोहित कुमार। <clears throat> सिमृतिक, बिल्कुल बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को। Who has receive first PC Mahalanobis? देखो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को हम सेलिब्रेट करते हैं अपना national statistics day. <clears throat> National स्टैटिस्टिक्स डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। National statistics day is celebrated on twenty ninth of June every. तो इस बार चक्रवर्ती रंगराजन को क्या दिया गया है? नेशनल स्टैटिस्टिक्स अवार्ड दिया गया है पहली बार। ओके, पहली बार क्या दिया गया? नेशनल स्टैटिस्टिक्स अवार्ड दिया गया है। <clears throat> ये जो आप यहाँ ऑप्शन नंबर डी में देख रहे हो ना, ये विधान चंद्र रॉय है। इनके जन्मतिथि को एक जुलाई को, ठीक है, एक जुलाई को हम किस रूप में मनाते हैं? National, okay, national doctors day मनाते हैं। क्या मनाते हैं? नेशनल डॉक्टर्स डे के तौर पे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है, एक जुलाई को। तो इस बार जो नेशनल डॉक्टर्स डे की थीम थी वो थी लेस मोरालिटी ऑफ कोविड नाइन्टीन। क्या थी? लेस मोरालिटी ऑफ कोविड नाइन्टीन, ये क्या थी? इसकी थीम थी। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर पुतिन को, व्लादिमीर पुतिन को 2036 तक के लिए, व्लादिमीर पुतिन को 2036 तक के लिए क्या बनाया गया है? राष्ट्रपति नियुक्त किया गया। व्लादिमीर पुतिन को 2036 के लिए, ओके, हाँ सुबह पढ़ा पढ़ा के गला थोड़ा बैठ गया, हाँ बिल्कुल सर थोड़ा सा बैठ गया। 2036 तक के लिए क्या बनाया गया है? आपका राष्ट्रपति मनोनीत किया गया है, मतलब बना, मनोनीत नहीं मतलब अपॉइंट इन्हें दे दिया गया। <coughs> Okay, who is the overall 2020 Commonwealth short story prize? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज किसे मिला है? तो वो मिला है कृतिका पांडे को। कृतिका पांडे को कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज मिला है। ओके ओके बिल्कुल पापा है दुनिया का। <laughs> बिल्कुल। कृतिका पांडे को क्या मिला है? 2020 का कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज मिला है। और ध्यान रखेगा Adda247 पर 77% ऑफर चल रहा है। इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अगर ये सीबीटी टेस्ट सीरीज़ को कर, करते हैं परचेज़, तो इससे आपको बहुत बेनिफिट होता है। ये कैसे आप परचेज़ कर सकते हैं इसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। जस्ट मेरे लिए अगर आप इतना देर रुके हो तो थोड़ी देर और भी रुक जाइएगा। मैं आपको एक बहुत अच्छी चीज़ बता रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, मेरे लिए नहीं है, आपके लिए। तो देखो आपको विजिट करना है Adda247, ठीक है। और यहाँ पे जब ये ऐसे वेबसाइट खुल जाएगी तो यहाँ पे सर्च में केवल डालना R R B, R R B C B T, ठीक है, R R B C B T type करना है, टेस्ट सीरीज़, ठीक है, टेस्ट सीरीज़, और सर्च कर देना आर आर बी टेस्ट। तो ये देखो R R B C B T के लिए आ जाएगी। अब इसमें ना <clears throat> कितने टेस्ट दिए जा रहे हैं, एक सौ पैंसठ टेस्ट दिया है। पहले इसमें ध्यान रखो, देखो यहाँ पे पढ़ो, इसमें 40 आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे, 25 आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिलेंगे, करंट अफेयर मिलेगा, ध्यान रखो ये चीज़, करंट अफेयर आपको मिलेगा, ठीक है। साठ परसेंट, साठ परसेंट, साठ क्वेश्चन पर देख से। जो इसमें मेन चीज़ है ना मेरे को कि एक तो सिमिलर पैटर्न पर होगा और आपकी ऑल इंडिया रैंक बताई जाएगी, आपकी ऑल इंडिया रैंक बताई जाएगी, साथ ही बताया जाएगा कि भाई आपने किस सेक्शन में कितना समय लगाया, आपने किस सेक्शन में कितना समय लगाया। ओके <clears throat> ओके, तो बस <clears throat> आपने किस सेक्शन में कितना समय लगाया, आपकी परसेंटाइल कितनी है, आपने कितना, यानी आप अपनी कमियों को भी पहचान सकेंगे और उस पर आप अपना काम कर सकेंगे। अब ये देखो, ये आपको यहाँ पे दिख रहा है पाँच सौ निन्यानवे रुपये का। तो अगर आप ये डिस्काउंट कोड लगाते हैं कैपिटल यू वन नाइन वन, ठीक है, या यू वन नाइन वन भी आप अगर यूज़ करते हैं, ठीक है, कैपिटल यू वन नाइन वन या यू वन नाइन वन भी यूज़ करते हैं, तो मात्र एक सौ सात, एक सौ सड़सठ रुपये में आपको <clears throat> क्या मिल जाएगी, एक टेस्ट सीरीज, यानी एक रुपये से भी कम, एक रुपये से कुछ ज़्यादा में आपको एक सौ दस पेपर मिलेंगे, जिसमें आपको नौ हज़ार पाँच सौ क्वेश्चन करने को मिलेंगे, वीकली current affairs मिलेगा। तो बिल्कुल मैं होता आपकी जगह तो बिल्कुल इसे ज़रूर ज्वाइन करता। तो इस टेस्ट सीरीज़ को ज़रूर ज्वाइन करो, सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे कल, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय Bharat, bye bye, God bless you all.